आज के वीडियो में मोस्ट important क्वेश्चन लेकर के आए हैं कक्षा बारह बोर्ड परीक्षा के लिए। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी के वेरी मोस्ट important प्रश्न हैं, यानी एनसीईआरटी के सेलेक्टेड प्रश्न हैं जो बार बार पूछे जाते हैं और दोनों क्वेश्चन गर्भ निरोधक पर आधारित हैं, गर्भ निरोधक पर। तो पहला क्वेश्चन है, क्या गर्भ निरोधकों का उपयोग न्यायोचित है? जो गर्भ निरोधक होते हैं, यानी गर्भधारण ना हो, इसके लिए जो युक्तियां प्रयोग की जाती हैं, गर्भधारण ना हो, गर्भवती महिलाएं ना हो, इसके लिए जो युक्तियां प्रयोग की जाती हैं, क्या वो सही हैं? अगर सही है तो कारण बताइए। तो देखिए, हाँ सही है। गर्भ निरोधकों का उपयोग न्यायोचित है। कैसे न्यायोचित है? ताकि जनसंख्या वृद्धि की दर को रोका जा सके। क्योंकि गर्भ निरोधक जो होते हैं ये गर्भधारण को रोकते हैं, गर्भधारण नहीं होता है, अंडाणु और शुक्राणु नहीं मिल पाते हैं, जिससे गर्भधारण नहीं होता और संतान जन्म नहीं होती है। तो ये क्या कहते हैं, जनसंख्या वृद्धि की दर को रोकते हैं, जनसंख्या को कम करते हैं। तो जनसंख्या में लगातार वृद्धि होते रहने से देश प्रगति नहीं कर सकता। यानी कि अगर जनसंख्या लगातार बढ़ती रहे तो जनसंख्या के लगातार बढ़ने से देश प्रगति नहीं कर सकता, देश की प्रगति नहीं होगी, तरक्की नहीं होगी। इसीलिए गर्भधारण को रोककर जनसंख्या विस्फोट को रोका जा सकता है। यानी यही कारण है कि गर्भधारण को रोक करके, संतान जन्म को रोक करके जनसंख्या विस्फोट को रोका जा सकता है। तो इसीलिए गर्भ निरोधक का उपयोग न्यायोचित माना गया है। इसके अतिरिक्त और भी कारण हैं। कौन-कौन से? इसके अतिरिक्त कई अन्य कारण भी हैं। जैसे पहला है, गर्भ निरोधक अनचाहे या अवांछनीय सगर्भता से छुटकारा दिलाता है। अगर आप नहीं चाहते हैं तो अनचाहे गर्भ से छुटकारा दिलाता है, या अवांछनीय जो गलत सगर्भता थी उससे भी छुटकारा दिलाता है। फिर अगला है, गर्भ निरोधक यौन संचारित रोगों से बचाव भी करता है। गर्भ निरोधक क्या करते हैं कि यौन संचारित जो रोग होते हैं उनसे बचाव भी करते हैं। अब आप गर्भ निरोधक का प्रयोग कर रहे हैं, जैसे निरोध का जो प्रयोग करते हैं, जो कंडोम का प्रयोग करते हैं, तो इसके प्रयोग से यौन संचारित रोग नहीं होते हैं। एसटीडी जो रोग होते हैं ये रोग नहीं होते हैं, जैसे एड्स है ये नहीं होगा। और भी और बहुत सारे जो यौन संचारित रोग हैं, सिफिलिस हैं, ऐसे ही और भी बहुत सारे यौन संचारित रोग होते हैं, ये रोग नहीं होते हैं। अगर आप लोग फुल चैप्टर यौन संचारित रोग वाला देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए दूसरा important क्वेश्चन है, जनन ग्रंथियों को हटाना गर्भ निरोधकों का विकल्प नहीं माना जा सकता क्यों? जो जनन ग्रंथियां होती हैं, इन ग्रंथियों को हटाना, अगर इनको हटा दिया जाए तो क्या गर्भ निरोधकों का विकल्प है? तो क्यों? तो आंसर है गर्भ निरोधक गर्भाधान से बचाव की युक्ति है। जो गर्भ निरोधक हैं, गर्भधारण ना हो इससे बचाव की एक युक्ति होती है, यंत्र होते हैं। इन यंत्रों का प्रयोग करके गर्भधारण नहीं होता है, उन्हें गर्भ निरोधक कहा जाता है। यानी जिन यंत्रों से गर्भधारण ना हो, जिन यंत्रों का प्रयोग करके, यूज करके गर्भधारण ना हो, उसे ही गर्भ निरोधक कहा जाता है। तो गर्भ निरोधक गर्भाधान से बचाव की युक्ति है। गर्भ निरोधक का प्रयोग करने से गर्भधारण नहीं हो सकता है। यदि इनका हम प्रयोग करेंगे तो गर्भधारण नहीं होगा, लेकिन यदि हम इन्हें प्रयोग में ना लाएं तो गर्भधारण हो सकता है। ये हमारे ऊपर है कि हम आपका प्रयोग करते हैं तो गर्भधारण नहीं होगा, और यदि हम इन्हें प्रयोग में ना लाएं, इनका प्रयोग ना करें तो गर्भधारण हो जाएगा या हो सकता है। लेकिन जनन ग्रंथि को एक बार हटाने के बाद फिर कभी भी गर्भधारण नहीं होगा। अगर हम जनन ग्रंथि को एक बार हटा दें तो हटाने के बाद फिर कभी भी गर्भधारण नहीं होगा, गर्भावस्था नहीं आएगी। तो इसीलिए जनन ग्रंथि को हटाना गर्भ निरोधक का विकल्प नहीं माना जा सकता है। गर्भ निरोधक का विकल्प जनन ग्रंथि को हटाना नहीं है। आशा है दोनों क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हों तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।